दो दिन पहले हम सभी देश्वासियों ने 75 वा गणतंत्र दिवस बहुत दुमधाम से मनाया है। इस साल हमारे समिधान के भी 75 वर्ष हो रहे हैं और सुप्रिम कोड के भी 75 वर्ष हो रहे हैं। हमारे लोकतंत्र के ये पर्व मदरब डेमोक्रेशी की रूप में भारत को और ससक्त बनाते हैं। भारत का समिधान इतने गहन मन्थन के बाद बना है कि उसे जीवन तस्तावेच कहा जाता है। इसी समिधान की मूल प्रति के तीसरे अध्याय में भारत के नागरीकों के मुलभूत अधिकारों का वर्ण किया गया है। और ये बहुत दिल्चस्प है कि तीसरे अध्याय के प्रारम में हमारे समिधान निर्माताओं ने भगवान राम, माता सीता और लक्ष्मन जी के चित्रों को सान दिया था। प्रभु राम का शासन हमारे समिधान निर्माताओं के लिए भी प्रेणा का स्रोत था। और इसलिए 22 जनवरी को अयोध्या में मैंने देव से देश की बात की थी, राम से राष्ठ की बात की थी। साथियों, अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के अवसर ने देश के करोणों लोगों को मनों एक सुत्र में बान दिया है। सबकी भावना एक, सबकी भक्ती एक, सबकी बातों में राम, सबके रदय में राम। देश के अनेकों लोगों ने इस दवरान राम भजन गाकर उन्हें स्री राम के चरणों में समर्पित किया। 22 जनवरी की शाम को पूरे देश ने राम जोती जलाई, दिवाली मनाई। इस दवरान देश ने सामुहिकता की शक्ती देखी, जो विक्सिद भारत के हमारे संकल्पों का भी बहुत बड़ा आधार है। मैंने देश के लोकों से आगर किया था कि मकर संक्रांती से 22 जनवरी तक स्वच्छता का अभ्यान चलाया जाए। मुझे अच्छा लगा कि लाखों लोगों ने स्रद्धावाव से जुड़कर अपने ख्षेत्र के धार्मिक स्थनों की सापसफाई की। मुझे कितने ही लोगों ने इस से जुड़ी तस्विरे बेजी हैं, वीडियो बेजे हैं, ये भावना रुकनी नहीं चाहिए, ये अभ्यान रुकना नहीं चाहिए, सामोहिक ताकि यही शक्ती हमारे देश को सफलता की नई उचाई पर पहुचाएगी।